हमारी अगली मेजरमेंट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में, मेजरमेंट है वॉल्यूम की। पहले हमें मालूम करना है कि वॉल्यूम क्या है, तो शुरू करते हैं। वो स्पेस जो लिक्विड ऑक्यूपाई करता है उसे वॉल्यूम कहते हैं। मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट्स जैसे सिलेंडर्स, पिपेट्स और वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क इसके लिए इस्तेमाल होते हैं। लैब में आमतौर पे मेजरिंग सिलेंडर इस्तेमाल होता है लिक्विड का वॉल्यूम मेजर करने के लिए और इसके साथ साथ इरेगुलर सॉलिड्स के वॉल्यूम को भी डिस्प्लेसमेंट मेथड को इस्तेमाल करते हुए। मेजरिंग सिलेंडर्स की मुख्तलिफ कैपेसिटीज होती हैं जो शुरू होती है 100 ml से 2500 ml तक। मेजरिंग सिलेंडर लैब में इस्तेमाल होता है लिक्विड्स का वॉल्यूम मेजर करने के लिए और उसके साथ साथ वॉल्यूम इरेगुलर सॉलिड्स का डिस्प्लेसमेंट मेथड इस्तेमाल करते हुए। मेजरिंग सिलेंडर्स की होती है मुख्तलिफ कैपेसिटीज जो शुरू होती है 100 ml से 2500 ml तक। मेजरिंग सिलेंडर को हमेशा से रखा जाता है फ्लैट सरफेस पर। आप ऑब्जर्व करेंगे कि पानी की सरफेस कर्व्ड होती है और वाटर की ये कर्व्ड सरफेस कहलाती है मेनिस्कस। ज्यादातर लिक्विड्स के मेनिस्कस का कर्व होता है नीचे की तरफ। इसमें मर्करी शामिल नहीं क्योंकि इसका कर्व अपवर्ड्स होता है। रीडिंग को नोट करने के लिए सही तरीका ये है कि हम अपनी आंख को सेम लेवल पर पोजीशन करें जहां मेनिस्कस हो। वो मार्क जो मेनिस्कस के बिल्कुल कॉरेस्पॉन्डिंग है रीडिंग के तौर पर लिया जाएगा। चले अब बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट मेथड की। पहले हम फिल करेंगे मेजरिंग सिलेंडर का थोड़ा सा हिस्सा पानी से, फिर ऑब्जर्व और नोट करें इनिशियल लेवल ऑफ वाटर जो है VI measuring cylinder में। और फिर हम एक सॉलिड को लेंगे और उसे एक धागे से बांध देंगे और फिर उसे सिलेंडर में डुबा देंगे और इस बात का अच्छे से ध्यान रखें कि वो पानी में डूब गया है, जिसकी वजह से जाहिर है पानी का लेवल बढ़ जाएगा। अब ऑब्जर्व और नोट करें पानी के फाइनल लेवल को जो है VF। दोनों रीडिंग्स के दरमियान डिफरेंस जो है VF minus VI हमें उस गिवन सॉलिड ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम देता है। जैसा कि हमने अपनी पिछले वीडियो में फायर एक्सटिंग्विशर की बात की, सेफ्टी इक्विपमेंट हमारे लिए ज़रूरी है, जैसा कि शो किया गया है इस डायग्राम में। तो हर school में स्टूडेंट्स की हिफाजत के लिए ये इक्विपमेंट ज़रूर होने चाहिए। फायर अलार्म और फर्स्ट एड बॉक्स बहुत ज़रूरी है अगर आप लेबोरेटरी में काम कर रहे हैं। छोटी सी मिसकैलकुलेशन भी इनकरेक्ट रिएक्शंस की वजह बन सकता है, जिससे हमारी सेहत और प्रॉपर्टीज को नुकसान पहुंच सकता है एक लिमिट तक।
तो स्टूडेंट्स, साथ साथ सेफ्टी इक्विपमेंट के आपको लेबोरेटरी के सेफ्टी रूल्स भी मालूम होने चाहिए। आप ज़रूर याद रखिए कि ये रूल्स जो दिखाए गए हैं मेरी स्क्रीन पर, इन रूल्स पर लेबोरेटरी में अमल करना बहुत ज़रूरी है। हमें हमेशा एक्सपेरिमेंट्स किसी एग्जामिनर या टीचर की सुपरविजन में करने चाहिए। सेकेंडली, ये इंस्ट्रक्शंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए, और आपको वो ख़तरनाक नताइज भी मालूम होने चाहिए जो इनके इस्तेमाल से लाहक हैं। कितना आसान है ना? यही बात हमें मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के टॉपिक के एंड पर लाती है और मुझे उम्मीद है कि अब आप इन इंस्ट्रूमेंट्स को सीख गए होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखने के लिए शुक्रिया।